Madhya Pradesh में राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और भारत जोड़ो यात्रा का नवा दिन है, पर आज का दिन बड़ा चर्चा में आ गया क्योंकि राहुल गांधी के साथ स्वरा भास्कर शामिल हो गई। फिर क्या था, भारतीय जनता पार्टी के निशाने पर है स्वरा जी। आप स्वरा जी, लगातार आप जब जब कोई बात कहती है या ये कहा जाए कि राहुल गांधी या Congress के साथ नजर आ जाती है तो बातें दूसरी तरफ, आखिर भारतीय जनता पार्टी का इतना स्नेह क्यों है आपसे?
अब ये तो वही बताएंगे, ये तो वो बेहतर बताएंगे कि उनको इतना ध्यान मेरे ऊपर क्यों दिया जाता है। मैं मैं नहीं समझती कि मैं इस इतने ध्यान के लायक हूँ, लेकिन
bharat jodo yatra में आज आप शामिल हुई है, कैसा देख रही बात?
जी
ये कहा जा रहा है कि भारत को जोड़ने की बात कही जा रही है और हम देख रहे हैं कि लगातार एक बड़ा हुजूम भी दिखाई दे रहा, आप भी उसी हुजूम के साथ आज नजर आ रही थी, मैं देख रहा था सड़क पर, हालांकि उस दौरान आपसे बात नहीं हो पा रही थी। bharat jodo yatra को देश के लिए कैसा देख?
नहीं, मुझे लगता है कि ये बहुत ही एक जो अभियान है, ज़रूरी अभियान है, ये एक ज़रूरी प्रयत्न है, ये एक जिस इन, इन, इस प्रयत्न की प्रशंसा होनी चाहिए। आज की ये तो किसी से नहीं छुपा, मतलब ना इस देश में किसी से छुपा है, ना अब दुनिया में किसी से छुपा है कि भारत में पिछले आठ साल में जिस किस्म के हालात हैं, जिस तरीके से नफरत को इस्तेमाल किया जा रहा है एक राजनीतिक टूल की तरह, जिस तरीके से नफरत को इस्तेमाल किया जा रहा है एक चुनावी टूल की तरह, जिस तरीके से नॉर्मलाइज किया जा रहा है भेदभाव को, नफरत को, आ, समाज में, हमारे अंदर समाज में आ, मानवता जिस तरीके से ख़त्म हो रही है। आप you know जो क्राइम है उनका भी अगर आप वो देख लीजिए कि ये नहीं कि कत्ल हो रहे हैं, लिंचिंग हो रही है, तो वो इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं ये दिखाता है कि वो समाज बर्बर होता जा रहा है। आ, तो मुझे लगता है कि ऐसे वक्त में ये याद दिलाना कि आ, देश के प्रति प्रेम जो है वो कभी नफरत से आप नहीं व्यक्त कर सकते हैं।
नहीं, लेकिन आप कह रही हैं कि भारत जोड़ने की बात राहुल गांधी भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं। वो कहते हैं कि आप लोग भारत तोड़ने की बात करते हैं, जब कश्मीर फाइल्स आती है तो फिर आप सवाल उठा देती है, धारा 370 होती है तो आप सवाल उठा देती हैं, तो ऐसा क्यों आखिर ये क्यों एक दूसरे के बीच में बातें आती है?
नहीं, बोलने को तो वो तो कुछ भी बोल सकते हैं, तो ये तोड़ने, ये जो जिस प्रकार की भाषा का ये लोग इस्तेमाल करते हैं कि अलग अलग जुमले और अलग अलग नाम देना, तो ये तो एक डिस्ट्रैक्शन की हरकत है, क्योंकि आप अपने पिछले आठ साल में जो जो सवाल आपसे किए गए हैं उनके जवाब आप नहीं दे पाए हैं। मैं सीरियसली नहीं लेती इसको।
नहीं, लेकिन आप जिस महंगाई जैसे मुद्दों की बात करें, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर निश्चित रूप से महंगाई बढ़ी है, इसमें इससे इत्तेफाक मैं भी रखता हूँ, लेकिन क्या आपको लग रहा है जब भारतवर्ष में कोई बात का निर्णय होता तो कहते हैं कि चुनाव निर्णय कर देते हैं, आज तमाम स्टेट में BJP ऐसा दावा करती कि सरकारें उनकी है, फिर कहाँ पब्लिक तो हमारे साथ है वो कहते हैं, फिर पब्लिक कहाँ मान रही है इस बात को?
नहीं, चुनाव जीतने से जो चीज़ गलत है वो सही नहीं हो जाती है सर। ये गणित ऐसे नहीं चलता है। जो चीज़ सही है वो सही होती है, जो चीज़ गलत है वो गलत है। कत्ल हर संदर्भ में गलत ही होता है, चाहे आप चुनाव जीत के करें या चुनाव हार के करें।
वो नफरत के बीज बोने वाले जिनके लिए आप कह रही, वो आप वो आप पर सवाल खड़े कर रहे हैं, अब उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, कुछ लोग अगर आपको गाली दें और सवाल उठाएं आपके ऊपर तो इसका ये मतलब है कि आपका जो चरित्र है वो साफ है, तो उनकी गालियों को मैं कॉम्प्लीमेंट मानती हूँ।
चलिए, स्वरा भास्कर है और बड़ी अच्छी बात कही है कि यदि वो गाली दे रही है तो उनकी गालियों को एक तरह से कॉम्प्लीमेंट मानती हूँ। लेकिन आज स्वरा भास्कर बहुत चर्चा में है क्योंकि बात चल रही है नफरत की, बात चल रही है भारत जोड़ो की, लेकिन दूसरी तरफ BJP ये कह रही है कि नफरत की लाइन तो स्वरा भास्कर खड़ी कर रही है। अब कौन कितना सही कितना गलत, पर इतना जरूर है कि आज भारत जोड़ो यात्रा एक अलग मुहाने पर भी है और चर्चा भी अलग है। आशीष खरे के साथ मनोज सैनी, उज्जैन।